Hello student, स्वागत है आपका अपने YouTube channel educational stuffs में। तो आज हम डिस्कस करेंगे report writing. इससे पहले हमने एक वीडियो लेक्चर में जिसके दो पार्ट बनाए थे, उसमें हमने नोटिस राइटिंग को सीखा था। अगर आपने नोटिस राइटिंग की वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें से भी फोर मार्क्स के क्वेश्चंस पुट किए जा सकते हैं। तो एक बार उसके गो थ्रू हो लें आप। नोटिस राइटिंग की वीडियोज आपको चैनल के playlist में मिल जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने स्टूडेंट्स साथियों के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसमें आराम से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सके। हमने ऐसी tricks बताई है जिसमें आप अगर आपको याद नहीं है तब भी आप उस format को तैयार करके मैक्सिमम मार्क्स, अगर फोर मार्क्स किए तो थ्री मार्क्स तक बिना कुछ याद किए प्राप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे। तो चलिए आज का शुरू करते हैं अपने लेक्चर। आज हम करेंगे report writing. Report writing report writing notice से थोड़ा सा अलग है। पहले हमने नोटिस राइटिंग किया था। नोटिस में क्या है कि हम इंफॉर्मेशन देते हैं, किसकी, जो काम हम फ्यूचर में करने जा रहे हैं उसकी। और रिपोर्ट में क्या है, जो काम, जो इवेंट हमने पास्ट में कर ली उसकी इंफॉर्मेशन है इसमें। जो काम हमने पास्ट में कर लिया उसकी रिपोर्ट, उसकी इंफॉर्मेशन हम रिपोर्ट में देते हैं। जिस इवेंट को हमने कर लिया, सेलिब्रेट कर लिया या ऑर्गेनाइज कर लिया, उसकी उस इवेंट की न्यूज रिपोर्ट में आती है। और जो काम हम फ्यूचर में करने जा रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन है हम क्या करते हैं, नोटिस में देते हैं, नोटिस राइटिंग करते हैं। तो आज हमने ये दोनों चीजों का फर्क समझ लिया। दोनों में इतना ही फर्क है कि ये फ्यूचर टेंस में होगा या प्रेजेंट टेंस में होगा, और ये जो रिपोर्ट है वो पास्ट टेंस में होगी। इसका मतलब इसमें लगभग सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं कि रिपोर्ट क्या होती है। रिपोर्ट बेसिकली कोई इवेंट जो पास्ट में हो गई उस इवेंट की इंफॉर्मेशन होती है, उस इवेंट की इंफॉर्मेशन होती है। उसमें पर्टिकुलर्स बताए जाते हैं, जैसे रिपोर्ट का टाइटल क्या है, उस रिपोर्ट की डेट क्या है, जो इवेंट हुई थी उसकी वेन्यू या प्लेस, जगह कौन सी है, उसमें कोई पर्टिकुलर पर्सन हो गया जैसे गेस्ट हो गया, उसमें इवेंट उसमें इवेंट में पार्टिसिपेंट्स हो गए, कौन कौन से पार्टिसिपेंट्स थे, ऐसा कुछ करके ऐसा हो सकता है इसमें। तो इन चीजों को हम एक रिपोर्ट में बना के देखते हैं। पहले एक फॉर्मेट क्या होगा, ये फॉर्मेट यूनिवर्सल है, हर रिपोर्ट के लिए आप इस फॉर्मेट को यूज करें। अगर आप इस फॉर्मेट को यूज करेंगे तो आपके फोर में से थ्री मार्क्स पक्के हैं, कहीं नहीं जाने वाले, अगर आप इस फॉर्मेट को फॉलो करते हैं जो अब मैं बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि जो क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन दिया हुआ है रिपोर्ट का, उसको हमने ठीक से पढ़ना है। पढ़ के उसके जो मेन वर्ड्स हैं उनको हमने अंडरलाइन करना है। अगर हमने अंडरलाइन कर लिया तो उस रिपोर्ट का टाइटल हमें मिल जाएगा, टाइटल हमें मिल जाएगा। उसी क्वेश्चन पेपर से हमें टाइटल निकालना है। अगर हमने टाइटल निकाल लिया तो अपना फिफ्टी परसेंट काम हो गया, क्योंकि टाइटल ही बहुत जरूरी होता है। टाइटल देखकर एग्जामिनर अंदाजा लगाता है भी ये किस टाइटल पे इसने लिखा है, किस टाइटल पे इसकी रिपोर्ट प्रिपेयर की हुई है। तो अगर हमने टाइटल लिख लिया, अगर क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन दिया है उसको हमने अंडरलाइन किया है और उसमें अगर स्कूल का नाम है, किसी सोसाइटी का नाम है, तो वो हम सबसे पहले लिखेंगे। जैसे यहां लिख दिया मैंने आरोही मॉडल स्कूल, ये स्कूल का नाम दिया हुआ है, इसको हमने अंडरलाइन कर दिया। इसके बाद में लिखो टाइटल, जैसे मान लेते हैं कि N S S camp, N S S camp दे दिया। अब यहाँ पे लिखो रिपोर्ट, ये रिपोर्ट हो गई अपनी। ये देखो Aarohi model school, N S S camp और रिपोर्ट, इन तीनों को अंडरलाइन कर दिया हमने, तीनों कैपिटल में लिखने हैं, अंडरलाइन कर दिया। अब यहाँ पे लिखेंगे अपने डेट। डेट का फॉर्मेट यही है, जैसे आप twenty first March two thousand twenty two date लिखने के बाद में आपने जो लाइन शुरू करनी है वो टॉपिक जो आपने सेलेक्ट किया है उसके अकॉर्डिंग होगा। जैसे एन एस एस कैंप आपके स्कूल में ऑर्गेनाइज किया गया तो आप लोग ऐसे लिखोगे N N S S camp was organise in our school on, updated जिस डेट को मनाया गया था, इन स्कूल कैंपस जो भी है। इसमें पर्टिकुलर हम आगे समझेंगे जब हम इसके एग्जाम्पल करेंगे। एक बार इसकी मेन बॉडी समझ लेते हैं कि क्या होगी। अब इसके बाद में इस साइड में आप लिखोगे रिपोर्टेड बाय। रिपोर्टेड बाय मतलब अगर आपका नाम कोई डेजिग्नेशन जैसे हमने नोटिस में किया था अगर दे रखा है तो आपने यहां लिखना है। एन एस एस कैंप, मान लीजिए आपका नाम एक्स वाई जेड है, X Y Z N S S यहां लिख देते हैं अपने लीडर एन एस एस unit. ये हो गया अपना रिपोर्ट कंप्लीट। अब आप इसको ढंग से देख सकते हैं कि मैंने लिखने का तरीका था Arohi model school N S S camp report, यहाँ डेट लिख दी, ये इसकी मेन बॉडी हो गई यहाँ पे, और ये हो गया reported by X Y Z, अपना नाम हो गया, टीम लीडर लीडर और फिर एन एस एस यूनिट। अब इसको अपने एक बॉक्स में क्लोज कर देते हैं इस तरह के। तो ये हमने इसको एक बॉक्स में क्लोज कर दिया। देखो इसको क्लोज करने के बाद में अपनी रिपोर्ट होगी। ये जरूरी है कि जो भी क्वेश्चन पेपर में जिस पेज पर भी आंसर शीट के हम रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं उसमें खुले खुले लिखें। ये ना हो कि आप एक दूसरे क्वेश्चन के अंदर इन दोनों को रिपोर्ट को या किसी अन्य क्वेश्चन को चिपका दें। रिपोर्ट लिखने से पहले आपने जिस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, जो क्वेश्चन लिखा है, उसके और रिपोर्ट के बीच में दो लाइन का फासला, दो लाइन खाली होनी चाहिए, ब्लैंक होनी चाहिए। इससे क्या होगा कि आपकी रिपोर्ट है वो बिल्कुल अलग से दिख जाएगी, उसने रिपोर्ट लिखी है, साफ साफ लिखे, इसमें काटा पीटी न करें। तो इस प्रकार आप एक अच्छी रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। अब हमें नेक्स्ट एग्जाम्पल ले ले हैं लेते हैं कि इस प्रकार की रिपोर्ट और कैसे तैयार की जा सकती है। You are Ajay और आशा, इसमें नाम दिया हुआ है, ऑफ देशबंधु स्कूल। ये एग्जाम्पल मैंने इसलिए लिया है कि इसमें स्कूल का नाम दिया हुआ है, इसमें हमने स्कूल का नाम दिया है तो आप इजीली समझाओगे अगर क्वेश्चन पेपर में इस तरह की रिपोर्ट आती है तो। आशा और अजय आपका नाम मिल गया, देशबंधु स्कूल आपके स्कूल का नाम मिल गया, ये करनाल में पड़ता है। Your school has recently organised a science fair. आपके स्कूल में अभी अभी एक ऑर्गेनाइज हुआ था science fair. Write a brief report for your school magazine. आपके स्कूल के मैगजीन के लिए एक रिपोर्ट तैयार करनी है। तो इसको हमें जल्दी जल्दी करने की कोशिश करेंगे कैसे कर सकते हैं। हमें टाइटल मिल गया इसका, तो हम लिखेंगे ये साइंस फेयर। उससे पहले हम क्या करेंगे, देशबंधु स्कूल यहां लिखेंगे अपने, क्योंकि स्कूल का नाम पता है, देश बंधु school, इसको अंडरलाइन कर दिया। अब यहाँ लिखोगे एक साइंस फेयर है, साइंस फेयर। अब लिखोगे यहाँ पे रिपोर्ट है, ये मैंने रिपोर्ट लिख दी। इसके बाद में आपने यहाँ पे डेट डालनी है, जैसे ये डाल दी मैंने उन्नीस मार्च दो हज़ार बाईस। अब इसके बाद में लिखना है आपने our school has, इसमें लिखा हुआ ही है our school, your school मतलब our school has organised a science fair, our school has organised a science fair on dated, अब जो भी डेट डालनी है आपने, इन स्कूल लाइब्रेरी हॉल या जो भी है साइंस हॉल है, कई जगह पर साइंस हॉल भी होते हैं, साइंस हॉल है, ये हो गया। इसमें आप जब ये बता रखा है कि इसमें साइंस फेयर है, साइंस फेयर है तो साइंस रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई इवेंट आप इसमें दिखा सकते हो। अगर आपको नहीं आता है तो आप इतना लिख के भी कुछ और छोटा मोटा लिख सकते हो, कोई जरूरी नहीं है कि आपको हंड्रेड परसेंट आएगा। हमने टारगेट बनाया है कि फोर में से आपके थ्री मार्क्स बनने चाहिए। अगर आप इस तरह के फॉर्मेट में इसको तैयार करते हैं तो आपके थ्री मार्क्स आराम से बन जाएंगे। लास्ट में आप अगर ये लाइन आती है तो ठीक है, नहीं आती तो ऐसा छोड़ सकते हो। ये जरूरी है कि जो कमजोर स्टूडेंट है ना वो भी इसको देखें तो उनको भी इसमें कुछ सीखने को मिलेगा। अब आप यहाँ पे लिख सकते हो रिपोर्टेड बाय, ऊपर नाम था हमारा अजय और आशा, ये हमने लिख दिया अजय, और इसमें दिया हुआ है स्कूल का नाम और कुछ नहीं दे रखा तो स्कूल का नाम हमने यहाँ लिख दिया। रिपोर्ट तैयार होगी अपनी। अब इसको एक बॉक्स में क्लोज कर दो और ये होगी अपनी रिपोर्ट रेडी। उम्मीद है आप इन दो एग्जाम्पल से अच्छे से समझ गए होंगे। स्टूडेंट्स, हमने दो एग्जाम्पल में रिपोर्ट को समझने की कोशिश की थी, लेकिन कुछ टिपिकल टाइप के या सिमिलर टाइप के report writing आ जाती है तो हम क्या करते हैं, उनको एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं भी कैसे इनको अटैच करेंगे। अब ब्लड डोनेशन कैंप है तो इसमें भी हम क्या है पास्ट टेंस यूज करेंगे, पास्ट टेंस यूज करेंगे और ये शो कर देंगे कि a blood donation camp was organised in our school. पहली लाइन कंप्लीट हो जाएगी। उसके साथ लिखोगे ऑन डेटेड, किस डेट को थी, ये भी लाइन इसमें आ जाएगी। इन School library hall या स्कूल ऑडिटोरियम, जो भी आपको इजी स्पेलिंग लगे वो। अब इसके बाद में देखो आप N S S camp, N S S camp an N S S camp was organised in our school on dated, ये चीजें फिक्स है, तो आप इनको, ये जो लाइन है मैंने बताई है वो फिक्स है। पहली जो पिछली रिपोर्ट में हमने डिस्कस की थी वो लाइन आप रट लो, वही लिखनी है आपने। इसी तरीके से एन एस एस कैंप है, an N S S camp was organised in our school on dated, date आ जाएगी उसके बाद में, इन स्कूल लाइब्रेरी या स्कूल कैंपस, जो भी आपको ठीक लगे। अभी क्या है, रिसेंटली वैक्सीनेशन कैंप्स बहुत लगाए जा रहे हैं, तो वैक्सीनेशन कैंप के ऊपर report writing आ सकती है। पचानवे परसेंट चांस है इसके कि एक टाइप के क्वेश्चन पेपर में ये आ सकती है। एक टाइप के क्वेश्चन पेपर में वैक्सीनेशन कैंप की पैराग्राफ भी आ सकता है, कोविड नाइन्टीन का भी पैराग्राफ आ सकता है, नोटिस भी आ सकती है। तो आप इस चीज को तो हंड्रेड परसेंट श्योर मानो कि किसी न किसी क्वेश्चन पेपर में ये आएगी। साइंस एग्जीबिशन की, जैसे हमने साइंस फेयर वाला किया पिछले पिछली रिपोर्ट में, उसी तरीके से यह है, a science exhibition was organised in our school campus on dated in school library hall. तो स्टूडेंट इस प्रकार हमने देखा कि साइंस एग्जीबिशन है वो साइंस फेयर की तरह हम अटेम्प्ट कर लेंगे, इसको भी हम कर सकते हैं। Inter school debate competition, debate contest, inter school painting contest, inter school singing contest, इस तरीके से बहुत सारी रिपोर्ट्स तैयार हो सकती हैं। तो सबका लिखने का format एक ही है। अगर आप मेरे बताए format से इनको लिखते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके फोर में से थ्री marks आ जाएंगे आराम से। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आप इन सभी जो टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए हैं इनके ऊपर एक बार प्रैक्टिस करें। और अगर वीडियो पसंद आई तो ये वीडियो आप अपने स्टूडेंट्स जो साथी हैं उनके साथ शेयर करें, ताकि वो भी आराम से इसमें से फोर में से थ्री marks बनाएं। अगर प्रैक्टिस ढंग से करोगे तो आपके फोर में से फोर भी आ सकते हैं। तो जरूरी है कि आप इनको, इस वीडियो को गौर से देखें, वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। Thank you for watching.